कि नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग्रा ठोड़ हर घर देशी गोवन्स हर खूंटे देशी गोवन्स इसी मुहिम को पूरा करने के लिए आज का वीडियो मैं साइवाल नसल की गाये पर लेकर आया हूं अगर आज आप इस चैनल पर नहीं हैं तो इसे सब्सक्राइब जूरूर से कर लें साथी साथ नस्दीक दिये गए बेल इकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको सबसे पहले मिले चलिए सुरू करते हैं आज मैं आपको इस गाये की कंप्लीट लाइव मिल्किंग दिखाऊंगा साथी साथ इस गाये के बारे में आपको पूरी जानकारी भी दूंगा आप इस व मुठिया थन है लंबे मुठिया थन है यह दूसरे थन की दार देखिये और यह तीसरे थन की दार देखिये चारो थनों की दार मां आपको अलग लग दिखाऊंगा यह चोते थन की दार देखिये यह जो गाये मां आपको दिखा रहा हूं यह भी ताजा ब्याई है यानि की कली इसने सुन्दर मेल काफ को जनम दिया है साइवाल नसल की गाये और उसके नीचे मेल काफ है इस गाये के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा आप इस वीडियो को अंत तक कंप्लीट देखिए जो गाये आप देख रहे हैं वैसाइवाल नसल की है और छोटे सिं कर रहा है क्योंकि अभी ताजा ब्याय को इससे अभी आज दूसरा दिन है सुन्दर कदकाथी और लंबी नाभी साथी साथ जो बोड़ी स्ट्रक्चर है वह भी काफी उंदा है हम का साइज है यह एवरेज है काफी इसको अधिक नहीं मानेंगे लेकिन यह कम भी नहीं है ज काए बड़ी शांत सरल सभाव की है ताजा ब्याईवी काए जरूर एक दो बार पैर हिलाती है क्योंकि वह बच्चडे को चाटने के लिए उत्सुक रहती है इसी वजह से वह अपने पैरों को एक दो बार हिला देती है इससे इसके सभाव को गर्म नहीं मानना चाहिए क्यो सेकेंड लेक्टेशन में है यानि कि अपने दूसरे ब्यात में है दो दिन पहले इसने मेल काव को जनम दिया है इस गाए को रजजत जी जो डिश्टिक शिरिक गंगानगर राजस्थान के रहने वाले हैं वैसेल के लिए अवेलेबल करवा रहे हैं इनका मोबाइल नमबर ह 966-4368-997 इन मोबाइल नमबर पर संपर करके आप इसकी लाइव वीडियो को लिंग के दुरूबी मिल्किंग चेक कर सकते हैं साथ ही साथ आप यहाँ पर स्वेम प्रेजेंट होकर दो से तीन टाइम मिल्किंग अपने हाथ से करकर देखेंगे तो यह आपके लिए काफी फाइदेमंद रहेगा काफी उचीत रहेगा साथ ही साथ यह आप यहाँ प्रेजेंट होते हैं तो यहाँ इनके पास जो गाए अविलेबल है उनमें से भी आपको चोईस करने का मुखा मिलेगा आप उनमें से भी किसी दूसरी अन्य गायों को भी पसंद कर सकते हैं उनकी योग के दुरू जो लाइव मिल्किंग आप देखते हैं उसको अवोइड करना ही जादा अच्छा रहता है मेरा मानना है कि आप खुद अपने हाथ से चुआई करेंगे तो आपको सही उसके दूद की छमता के बारे में और साथ ही सवाओं के बारे में भी जानकारी मिलेग बच्छडा काफी उचल कूद कर रहा है आप देख सकते हैं वीडियो की स्पीड थोड़ा मैंने फास्ट की वी है लाइव मिल्किंग ओल्मोस्ट कम्प्लीट होने को है और इस गाये ने कितना दूद तयार कर लिया है वह भी मैं आपको बताता हूँ इस गाये ने लगबग अभी दस लिटर के आसपास दूद यानि की खीस दिया है और इसकी कीमत रजजजी ने 42,000 पे 42,000 रुपीज डिमांड की है आप इसका खीस देख सकते हैं दूद छमता के बारे में बात करें तो रजजजी ने 12 लिटर प्लस की दूद छमता बताई है ऐसा है वीडियो आप को पसंद आया होगा पसंद इसे लाइक जुरू किजेगा धन्यवाद दोस्तों